Hello friends, welcome back to my channel. मैं dr.Priyanka Yadav और आज हम बात करने वाले हैं ovulation kit के इस्तेमाल में जो जो दिक्कतें आ रही है उसका हम कैसे सॉल्यूशन ले आए। यानी कि बहुत ज़्यादा लोग ये पूछते हैं कि मुझे ovulation day पता नहीं चलता है, फॉलिकुलर स्टडी के लिए जाने का टाइम नहीं है, तो मैं क्या KIT का इस्तेमाल करूं, और KIT का इस्तेमाल करना है तो मैं कब कब KIT, KIT का इस्तेमाल कर सकती, कौन से दिन से कर सकती हूँ। काफ़ी लोग ये गलती करते हैं कि KIT का इस्तेमाल तीन चार दिन के गैप में करते हैं, यानी कि आज की या फिर दो तीन दिन बाद फिर एक बार करेंगे, फिर दो तीन दिन बाद एक बार करेंगे। या लोगों को ये दिक्कत आ रही है कि हर बार जब भी वो करेंगे वहाँ पे KIT का इस्तेमाल, हर बार दोनों लाइन डार्क आएगी, डार्क ही रहेगी, वहाँ पे बीस दिन पच्चीस दिन तक करे तो भी डार्क ही रहेगी। ऐसा तो वो कंफ्यूज हो जाएंगे कि कब ovulation day है। तो कभी लोगों को ये दिक्कत आती है कि वहाँ पे ovulation टाइम पे पूरे महीने में, यानी कि वो चेक करते रहते करते रहते कभी भी दो डार्क लाइन नहीं आती, तो ऐसा क्यों होता है? तो यहाँ पे और ज़्यादा स्ट्रेस बढ़ता है, क्या मेरा ovulation ही नहीं हो रहा है। तो KIT ये नहीं दिखाएगी कि आपका ovulation हो रहा है। जी हाँ, यहाँ पर आपके दिमाग में यदि ऐसा हो कि वो ovulation दिखाएगा, KIT ovulation नहीं दिखाती है। ovulation kit जो रहती है वो दिखाएगी आपके बॉडी के अंदर एलएच हार्मोन। जब बॉडी में एलएच हार्मोन सर्ज होगा, यानी कि एलएच हार्मोन बढ़ेगा, उसके नेक्स्ट 24 आवर में ovulation होता है। तो आपकी KIT ये नहीं दिखा रही है कि बॉडी के अंदर ovulation हुआ नहीं, वो सिर्फ इतना दिखा देगा कि आपका सर्ज आया है या नहीं, ovulation सर्ज आया है या नहीं, वो इतना दिखा देगा। काफ़ी सारे लोगों की दिक्कत होती है कि वहाँ पे रप्चर अपने आप नहीं हो पाता है, अंडा सिस्ट में कन्वर्ट हो जाता है। वो सब चीज़ें ovulation kit से पता नहीं चलेगी। दूसरी जो मेन दिक्कत रहती है ovulation kit की, अभी मैंने बताया क्या बताता है, एलएच हार्मोन। आपकी बॉडी के अंदर एलएच हार्मोन पीक आएगी वो बताएगा। तो ऐसा क्यों होता है यहाँ पर कि आपका हर दिन जब भी करते हैं तब पॉजिटिव आता है, चार पाँच छः सात दिन तक पॉजिटिव क्यों आता है? क्योंकि आपका हार्मोन इम्बेलेंस है। तो यहाँ पर किन किन केस में ऐसा होगा, स्पेशली जिनका एएमएच कम है। अब आपका एएमएच कम होगा तो आपकी बॉडी में एफएसएच हार्मोन और एलएच हार्मोन उसका रेशियो बढ़ेगा। अब एफएसएच एलएच का रेशियो बढ़ेगा तो KIT क्या बताती है, एलएच हार्मोन ही बताएगी, तो आपका हर दिन पॉजिटिव आएगा। यहाँ पर दूसरा, यदि आपका एएमएच हाई है, पीसीओडी की दिक्कत है, तो भी एफएसएच एलएच हार्मोन का रेशियो बिगड़ेगा, एफएसएच एलएच हार्मोन बढ़ेगा बॉडी में। तो यदि पीसीओडी है उस केस में भी आपका यहाँ पर हर बार पॉजिटिव आएगा। हार्मोनल इम्बेलेंस हो तो उसमें आपकी बॉडी में एलएच सर्ज ही नहीं जाता। एलएच सर्ज कब जाता है? जब फॉलिकल बन जाती है तब उसको रप्चर करने के लिए एलएच सर्ज होगा।
यदि आपकी बॉडी में ईस्ट्रोजन लेवल अच्छा नहीं है, एफएसएच लेवल आपका अच्छा नहीं है, तो आपका अंडे का ग्रोथ ही नहीं होगा। यदि वहाँ पे फॉलिकल मैच्योर नहीं हुई है तो बॉडी उसको रप्चर करने का हार्मोन क्यों बढ़ाएगी, है ना। तो इस तरह से जो हार्मोन्स होते हैं वो यदि आपके नॉर्मल रहेंगे तो पहले बारह तेरह दिन तक आपकी बॉडी में ईस्ट्रोजन एफएसएच हार्मोन का लेवल बढ़ेगा, जिससे आपका फॉलिकल ग्रोथ होगा, फॉलिकल मैच्योर होगी तब बॉडी में एलएच हार्मोन बढ़ेगा, जिससे नेक्स्ट 24 आवर में आपका OVULATION हो जाएगा। जैसे OVULATION होता है आपका प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन बढ़ जाता है बॉडी में, जिससे इम्प्लांटेशन की प्रोसेस स्टार्ट हो जाए। तो यहाँ पर इस तरह से पूरी साइकिल रहती है। अब यहाँ पर आप KIT का इस्तेमाल कर रहे हैं, जनरली अभी KIT का इस्तेमाल ज़्यादा लोग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि रिलेशन रखने की इच्छा नहीं रहती, हस्बैंड की तरफ से दिक्कतें बहुत ज़्यादा बड़ी है। यदि आपके केस में, आपके हस्बैंड के केस में ऐसी दिक्कत आ रही है कि OVULATION टाइम पे रिलेशन नहीं रख पाते या बीच के दस दिनों में अच्छे से रिलेशन नहीं रख पाते, बाकी के टाइम पे कोई दिक्कत नहीं है, या ऐसे ही रिलेशन रखने में दिक्कत आ रही है, तो मेरे चैनल पे वीडियो है, हस्बैंड वो चार मेडिसिन ले सकते हैं, सब्सक्राइब करेंगे चैनल को वो वीडियो मिल जाएगा। आप वहाँ पर वो वीडियो में दिखाई चार दवाई ले लीजिए, विद इन वन मंथ हस्बैंड को रिपीट भी नहीं करनी पड़ती, विद इन वन मंथ वो परमानेंट ठीक हो जाएगी यदि ईडी या टाइमिंग की दिक्कत हो हस्बैंड की तो। दूसरा, वहाँ पर थकान ज़्यादा रहती है तो उसके चलते भी मन नहीं करता है, कभी-कभी छः आठ महीने एक दो साल से प्लान करते हैं तो लिबिडो ही लॉस हो जाता है, रिलेशन रखने की इच्छा नहीं होती है। तो ऐसा स्पेसिफिक ovulation day जानने की इच्छा सबकी रहती है। यदि ovulation day स्पेसिफिक जान लेते हैं हम तो पूरे महीने में एक या दो दिन ही हम रिलेशन रखेंगे तो भी वहाँ पे pregnancy रुक जाएगी। लेकिन यदि वहाँ पे आप KIT का इस्तेमाल कर रहे हैं तो पूरा महीना वेस्ट हो जाएगा आपका। मैंने अभी एक वीडियो लास्ट वीक ही अपलोड किया जिसमें मैंने OVULATION का सिम्टम बताया है, उसमें आप देख सकते हैं वीडियो, वो अपनी बॉडी को ऑब्जर्व कीजिए जिससे ovulation day पता करने का आपको थोड़ा इजी रहे। यदि वो सिम्टम दिखते हैं उस टाइम पे दो दिन रिलेशन रख दो, बाकी के पूरा महीना नहीं रखेंगे तो चलेगा। और यदि पता ना चलता OVULATION का तो बेस्ट हर दो दिन पे एक बार रिलेशन रखा करो ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, आपका पूरा महीना वेस्ट ना हो। यदि ovulation kit के सहारे रहेंगे तो बॉडी में कुछ गड़बड़ होगी, OVULATION नहीं, इनफर्टिलिटी कब होती है? जब आपकी बॉडी में अंडे नहीं बनते, हार्मोनल इम्बैलेंस होता है तब जाके। तो ऐसे में KIT कभी सही आपको रिजल्ट नहीं देगी, KIT के भरोसे रहेंगे पूरा महीना वेस्ट होगा। तो मेरी बेस्ट सलाह ये, यदि KIT इस्तेमाल कर रहे हैं फिर भी आप पीरियड के आठवें नौवें दिन से एक बार रिलेशन बना ही लो, फिर जब एक KIT में एग्जैक्ट ovulation day पता करें, बाकी के दिनों में नहीं रखेंगे रिलेशन तो चलेगा, लेकिन अकेले KIT के भरोसे पूरा महीना वेस्ट मत करना।
इसमें कुछ कंफ्यूजन है, या अंडे बनने में दिक्कत आती है, या इम्प्लांटेशन में दिक्कत आती है, ट्यूब में दिक्कत है, हस्बैंड में दिक्कत है, सबके लिए होम्योपैथी बेस्ट वर्क करती है। तो आप हमारी Telephonic appointment बुक करवा सकते हैं, कम्युनिटी टैब पे हमारे फीडबैक देख सकते हैं, कितने इजीली कितने अच्छे से सर्जरी आईयूआई आईवीएफ के बगैर नेचुरल आप कंसीव कर सकते हैं। ट्यूब बंद हो तो within one two three month tube खुल जाती बिना सर्जरी के। के एम एच कितना भी कम हो, आप बिना आईवीएफ आप नेचुरल कंसीव कर सकते हैं। तो आप हमारे कम्युनिटी टैब में जाके रिजल्ट देख सकते हैं। Telephonic appointment हमारी यदि बुक कराना चाहे तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया गया है, Whatsapp पर इतना कहना मुझे अपॉइंटमेंट चाहिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। यदि हॉस्पिटल विजिट करना चाहते हैं तो हम आनंद में ही गुजरात में आप हॉस्पिटल विजिट भी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब चैनल को कर लो ताकि इसे नई नई इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं फिर, तब तक स्टे हेल्दी स्टे हैप्पी, बाय।